BlindBankersOfIndia में मैं PayalJain आप सभी का स्वागत करती हूँ और एक लेटेस्ट notification आया है रिक्रूटमेंट से रिलेटेड। यूको बैंक का एसओ का रिक्रूटमेंट आया है और यह notification आज ही 24 अक्टूबर 2020 को आउट हुआ है और इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना रहेगा। ऑनलाइन अप्लाई करने की स्टार्ट डेट है 27 अक्टूबर 2020 और इसकी लास्ट डेट है 17 नवंबर 2020। ऑनलाइन एग्ज़ाम जो होगी वो दिसंबर या जनवरी में होगी और इंटरव्यू के लिए यहाँ पे अभी कोई डेट स्पेसिफाई नहीं की गई है। इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करने की वेबसाइट है W W dot UCO bank dot com और इसकी एप्लीकेशन फ़ीस है पी डब्ल्यू डी, एस टी और एस सी कैटेगरी के लिए hundred rupees plus G S T eighteen और इस प्रकार टोटल फ़ीस इसकी हो गई है एक सौ अट्ठारह रुपये। अब हम यहाँ बात कर लेते हैं किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है। तो यहाँ पे स्केल वन और स्केल टू के लिए यहाँ वैकेंसी आई है, लेकिन एलवी लो विज़न और ब्लाइंड ब्लाइंडनेस के लिए टोटल जो पोस्ट है वो तीन है। हालांकि टोटल पोस्ट वैसे तो 91 है, बट ब्लाइंड कैटेगरी के अंदर जो पोस्ट है वो तीन पोस्ट है। एक पोस्ट IT officer J M G S first के लिए है और एक पोस्ट चार्टेड अकाउंटेंट के लिए है जो कि G M G S scale one के लिए है और एक पोस्ट जो है वो स्केल सेकंड के लिए है। तो इस तरीके से तीन पोस्ट है। एक पोस्ट जो कि आईटी ऑफिसर स्केल वन के लिए है और दो पोस्ट दे रखी है, एक सीए के लिए और दूसरा स्केल सेकंड के लिए दे रखी है। तो इस तरीके से तीन पोस्ट एलवी कैटेगरी के अंदर है जिसमें लो विज़न और ब्लाइंडनेस दोनों ही है। अब हम यहाँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो आईटी ऑफिसर के लिए एज लिमिट 21 साल से लेकर 30 साल होनी चाहिए। एजुकेशन की यदि बात करते हैं तो 60% के साथ आपके पास बी चार साल का या फिर BTech degree in computer science या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर टेलीकम्युनिकेशन में किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपके पास डिग्री होनी चाहिए या फिर 60% के साथ एमसीए होना चाहिए तीन साल का किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी के साथ। तो इस तरीके से इसका क्वालिफिकेशन है। और एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो वन ईयर का स्पेशलिस्ट ऑफिसर जो जिस भी आपकी पढ़ाई की गई है उसमें आपका एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब स्केल फर्स्ट में जो चार्टेड अकाउंटेंट के अंदर एक पोस्ट है उसके लिए एज लिमिट भी 21 से 30 साल है। क्वालिफिकेशन में आपके पास चार्टेड अकाउंटेंट या फिर सीएफए होना चाहिए। इसमें एक्सपीरियंस की यदि बात करते हैं तो ऐसा कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, बट प्रेफरेंस दी जाएगी जिसके पास इसका रिलेवेंट कोई एक्सपीरियंस हो तो। इसके अलावा जो स्केल सेकंड के अंदर एक पोस्ट है चार्टेड अकाउंटेंट के अंदर, वहाँ पे भी एज लिमिट 21 से 30 साल है और यहाँ पे भी क्वालिफिकेशन में चार्टेड अकाउंटेंट होना चाहिए या फिर सीएफए होना चाहिए। और इसके अंदर यदि एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास सीए का। तो इस तरीके से यहाँ पे एजुकेशन और एक्सपीरियंस है।
रिलेक्शन की बात करते हैं तो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के अंदर 10 साल का रिलैक्सेशन की छूट दी गई है। अब सिलेक्शन की प्रोसेस क्या रहेगी, तो हालांकि ब्लाइंड कैटेगरी के अंदर यहाँ पे IT officer और चार्टेड अकाउंटेंट स्केल फर्स्ट और स्केल सेकंड, इस तरीके से तीन वर्टिकल में तीन पोस्ट दी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो यहाँ पे ऑनलाइन एग्जाम की जाएगी जो कि आईबीपीएस द्वारा कंडक्ट की जाएगी। उसके बाद में एक इंटरव्यू सेशन होएगा। तो इस तरीके से दो एग्ज़ाम के फेसेस रहेंगे। पहली जो कि ऑनलाइन एग्ज़ाम रहेगी उसके अंदर चार सब्जेक्ट रहेंगे, reasoning, English language, quantitative aptitude और प्रोफेशनल नॉलेज, यानी जिस भी सब्जेक्ट से आप फॉर्म फिल कर रहे हो उसका। तो रीजनिंग में 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के रहेंगे, इंग्लिश लैंग्वेज में 50 क्वेश्चन 25 मार्क्स के रहेंगे, क्वांटिटी एप्टीट्यूड में 50 क्वेश्चन पचास मार्क्स के रहेंगे और प्रोफेशनल नॉलेज जिसमें 50 क्वेश्चन 75 मार्क्स के रहेंगे। तो इस तरीके से टोटल क्वेश्चंस जो रहेंगे वो 200 और मार्क्स भी जो रहेंगे वो 200 रहेंगे। कंपोजिट टाइम यहाँ पे दो घंटा रहेगा, यानी किसी सब्जेक्ट के लिए अलग से कोई टाइम नहीं रहेगा। टोटल टाइम यहाँ पे दो घंटे रहेंगे। इस तरीके से यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस है। और इस प्रोविजनल पीरियड की यदि बात करते हैं तो G M G S scale first के लिए जो प्रोविज़न पीरियड है वो दो साल का है, जबकि एम एम जी एस यानी सेकंड के लिए प्रोविज़न पीरियड जो रहेगा वो एक साल का रहेगा। इस प्रकार से यूको बैंक का जो है वो notification आया है एसओ के लिए। I hope आपको ये वीडियो कहीं ना कहीं ज़रूर मदद करेगा। इसी प्रकार blind bankers of YouTube channel के साथ बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।